लोकसभा चुनाव अपने पूरे पीक पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार ये दावा कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी इस बार 400 के आंकड़े को पार कर रही है। गृह मंत्री अमित शाह ने तो यह भी दावा कर दिया कि तीन चरण की वोटिंग में ही भारतीय जनता पार्टी ने 200 के आंकड़े को पार कर लिया है। इसी बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जेल से बाहर आते हैं और लोगों को संबोधित करते हैं और ये दावा करते हैं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं बनेगी। केजरीवाल ने दावा करते हुए कहा कि bjp वाले कहां 400 पार की सोच रहे हैं, इस बार bjp को 200 सीट मिलना भी मुश्किल दिख रहा है। कुल मिलाकर के देखा जाए तो INDIA गठबंधन के तमाम नेता ये दावा कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार इस बार नहीं बनेगी और बहुमत के आंकड़े से bjp कोसों दूर रह जाएगी। केजरीवाल ने तो यह भी दावा कर दिया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद के लिए नहीं बल्कि अमित शाह को प्रधानमंत्री बनाने के लिए लोगों से वोट मांग रहे हैं। ऐसे में जो INDIA गठबंधन के नेताओं का Exit Poll है, उस Exit Poll ने NDA को परेशान कर दिया है और लगातार INDIA गठबंधन के तमाम नेता, चाहे वो Arvind Kejriwal हों, तेजस्वी यादव हों, Rahul Gandhi हों, ये तमाम नेता, mamata banerjee हों, लगातार ये दावा कर रहे हैं कि bjp को इस बार बहुमत नहीं मिलने वाली है और 400 का जो ख्वाब है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, वो अधूरा ही रह जाएगा। तो ऐसे में INDIA गठबंधन के जो नेताओं का Exit Poll है, चलिए आपको बताते हैं कि आखिर INDIA गठबंधन के जो नेता हैं वो कितना दावा कर रहे हैं कि NDA को कितनी सीटें मिल सकती हैं, चलिए आपको बताते हैं। अगर बात की जाए तो Arvind Kejriwal ने दावा किया है कि NDA को 220 से 230 सीटों पर ही सफलता मिलेगी, यानी बहुमत से NDA दूर रह जाएगी। वहीं Rahul Gandhi का तो दावा है कि NDA 150 पार भी नहीं कर पाएगी और उनका दावा है कि NDA को महज 150 सीटें ही मिलेंगी। और पिछले दिनों Rahul Gandhi जब यूपी के दौरे पर थे, उन्होंने यह भी दावा कर दिया कि इस बार यूपी NDA को नकार देगी और INDIA गठबंधन को ऐतिहासिक सीटें देगी। तो Rahul Gandhi का दावा है कि NDA 150 पार नहीं कर पाएगी। लालू यादव का दावा है, बड़े वरिष्ठ राजनेता हैं और भारत की राजनीति पर उनकी ठीक-ठाक पकड़ है और बहुत ही मतलब कद्दावर राजनेता माने जाते हैं। और लालू यादव का दावा है कि NDA को 200 से कम सीटों पर जीत मिलेगी। mamata banerjee पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री, उनका भी दावा है कि NDA को 200 से कम सीटों पर सफलता मिलेगी। और अगर ये आंकड़े सच होते हैं, जो ये INDIA गठबंधन के नेताओं का जो दावा है, तो निश्चित तौर पर जो नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री का सपना है तीसरी बार लगातार बनने का, वो अधूरा रह सकता है।
शशि थरूर का दावा है कि NDA को 300 से कम सीटें मिलेंगी। हालांकि बाकी लोग कह रहे हैं 150 नहीं मिलेंगी, कोई कह रहा है कि 200 नहीं मिलेंगी, लेकिन थरूर का यह मानना है 300 से कम सीटें मिलेंगी। अब कितना कम होंगी यह भी दिलचस्प है, क्योंकि जो बहुमत का आंकड़ा है वो 272 का है और अगर 300 से कम अगर 272 से ज्यादा होता है तो निश्चित तौर पर NDA पूर्ण बहुमत की सरकार बना लेगी। तो मतलब ये INDIA गठबंधन के नेताओं में इकलौते शशि थरूर का मानना है कि NDA को 300 से कम सीटें मिलेंगी, जबकि बाकी सभी नेताओं का दावा है कि 200 से कम मिलेंगी। Rahul Gandhi तो कह रहे हैं 150 पे ही NDA लटक जाएगी। संजय राउत का दावा है NDA को इस बार 200 सीटों के आसपास सफलता मिलेगी। तेजस्वी यादव तो मतलब बाकी जो नेता कह रहे हैं 150 पार, Rahul Gandhi कह रहे हैं 150 मिलेगी, कोई कह रहा है 200, 220, 230 मिलेगी, तो तेजस्वी यादव कह रहे हैं महज 100 सीटों पर ही NDA को सफलता मिलेगी। तो जो NDA के नेताओं का जो Exit Poll है उसमें तो INDIA के जो नेताओं का Exit Poll है उसमें तो NDA हार रहा है, लेकिन अब जब चुनावी नतीजे आएंगे 4 जून को तभी स्पष्ट हो पाएगा कि NDA को कुल कितनी सीटों पर सफलता मिलती है, क्योंकि bjp, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो, अमित शाह हो, जेपी नड्डा हो और तमाम जो अन्य घटक दल के भी जो नेता हैं लगातार वो 400 की बातें कर रहे हैं और इस 400 वाली बात को लेकर सियासी गलियारों में तरह-तरह की चर्चा भी है। विपक्षी नेता तो ये भी आरोप लगा रहे हैं कि मोदी 400 इसलिए मांग रहे हैं क्योंकि उन्हें संविधान बदलना है। हालांकि इस बात में कितना दम है या कितना नहीं, क्योंकि राजनीति में तो हमेशा नैरेटिव तैयार किया जाता है और हालांकि जो INDIA गठबंधन के नेताओं का जो ये नैरेटिव है वो नैरेटिव अब आम लोगों की भी चर्चा का विषय भी बना हुआ है। हालांकि खैर ये गठबंधन के नेताओं की बात में कितना दम है कितना नहीं, वो भी नतीजे जब आएंगे, 4 जून को जब नतीजे आएंगे तभी स्पष्ट हो पाएगा। और असली Exit Poll मतलब चुनावी नतीजों का जो Exit Poll पूरा आएगा वो 4 जून को ही क्लियर हो पाएगा कि किसकी सरकार बनती है, INDIA गठबंधन के जो नेताओं की बात में कितना दम है या कितना नहीं दम है, और क्या मोदी जो 400 का आंकड़ा लेके चल रहे हैं उसको हासिल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, वो तो 4 जून को ही पता चल पाएगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.